नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, किसी भी महिला की प्रेगनेंसी उसके परिवार के लिए खास दौर में से एक है, जिसके लिए नौ महीने तक उसके घर में पल रहे बच्चे के स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाता है। इसलिए महिला को ताज़ा फल या ताज़ा फलों से बने हुए जूस के सेवन की सलाह दी जाती है, जो बच्चे के विकास के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। अधिकतर महिलाएं प्रेगनेंसी के दौरान पैकेट बंद फ्रूट जूस का सेवन करती हैं, जैसे कि real juice हो गया, ट्रॉपिकाना हो गया, एलो फ्रूट हो गया, बी नेचुरल हो गया, पेपर बोट हो गया एटसेट्रा। कई सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ भी जूस के फ़ायदे का विज्ञापन करते हैं, लेकिन क्या सच में पैकेट बंद फ्रूट जूस सेहत के लिए हेल्दी है? आइए जानते हैं। नंबर वन, हम न्यूट्रिशन के लिए जूस पीते हैं, लेकिन दोस्तों पैकेट बंद जूस जो है वो उबाल कर बनाया जाता है, जिससे कि इसके पोषक तत्व सारे नष्ट हो जाते हैं, इसलिए इनको पीने से कोई न्यूट्रिशन नहीं मिलता है। नंबर सेकंड, बंद पैकेट में लंबे टाइम तक जूस सही रहे इसके लिए इसमें कई सारे केमिकल और प्रिजर्वेटिव मिलाए जाते हैं, जिससे काफ़ी नुकसान पहुंचता है हमारे शरीर में, और साथ ही इससे सोडियम और सैचुरेटेड फैट भी बढ़ता है। नंबर थर्ड, जूस में आर्टिफिशियल कलर मिलाया जाता है, जो प्रेग्नेंट महिला के लिए और उसके घर में पल रहे बच्चे के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। नंबर फोर, जूस बनाते वक्त उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में रिफाइंड शुगर का यूज़ किया जाता है, जो कि प्रेगनेंसी के दौरान डायबिटीज़ यानी कि शुगर का खतरा बढ़ा देता है और साथ ही फैट को भी बढ़ाता है। नंबर फाइव, पैकेट बंद जूस में फ्लेवर के लिए मरकरी यानी कि पारा और कैडमियम यानी कि जस्ता मिलाया जाता है, जो बच्चे के विकास पर बहुत बुरा प्रभाव डालता है। तो दोस्तों, पैकेट बंद फ्रूट जूस ना सिर्फ प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बल्कि बच्चों से लेकर बड़ों तक के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। इसलिए जब भी आप फ्रूट जूस का सेवन करती हैं तो हमेशा ताज़ा फल या ताज़ा फलों के बने हुए जूस का ही सेवन करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप कुछ और इससे रिलेटेड पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।